स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel में। मैं हूं डॉक्टर सुनीत और आज हम बात करेंगे एक नए research Study के बारे में जो हमारे हार्ट और मेटाबॉलिक स्वास्थ्य पर कैसे असर डालता है, इसके बारे में हम समझेंगे। इस research Study में हम देखेंगे कि देर रात snacks खाने वाले के लोगों के हार्ट और मेटाबॉलिक health पर कैसे इसका बुरा असर पड़ता है। 24 जुलाई 2023 को एक ऑनलाइन जर्नल है जिसका नाम है न्यूट्रिशन पर एक नया research पब्लिश किया गया था, जिसमें यह बताया गया था कि रात को स्नैक करने वाले लोगों के हार्ट और मेटाबॉलिक स्वास्थ्य में बुरा प्रभाव पड़ता है। इस research में यह भी पता चला कि snacks का क्वालिटी और किस समय आप snacks ले रहे हैं, यह हमारे हार्ट और मेटाबॉलिज्म के ऊपर में इसका असर पड़ता है। तो फ्रेंड्स, snacks जो हमारे तीन मुख्य भोजन, जो सुबह में नाश्ता होता है, शाम को दोपहर में लंच होता है और डिनर होता है, उसके बाहर जो खाया जाता है उसको हम snacking करते हैं। और आजकल की जीवन शैली में snacking बहुत आम हो गया है। एक research के अनुसार लगभग 50% लोग रोज़ाना कम से कम दो से तीन बार snacking करते हैं और उनका टोटल एनर्जी 22% एनर्जी snacking से मिलता है। हम्म। लेकिन हैरानी की बात यह है कि snacks और उनके स्वास्थ्य पर होने वाले असर के बारे में बहुत कम जानकारी है। इस research के मुख्य लेखक हैं जो केट बर्मिंघम हैं, उन्होंने कहा कि 20 से 25 प्रतिशत का जो ऊर्जा है हमारे शरीर में वो snacking के द्वारा मिलता है, फिर भी इसके ऊपर में बहुत कम research है। तो फ्रेंड्स, केट बर्मिंघम और उनकी टीम ने जो प्रेडिक्ट वन एक Study है, वहाँ से ये डाटा का उपयोग किया। आपको बता दूं कि जो प्रेडिक्ट Study दुनिया का सबसे बड़ा UK based nutrition research programme है जो मेटाबॉलिज्म के ऊपर में काम करता है और हम विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ जो हम खाते हैं उसका प्रभाव हमारे स्वास्थ्य में कैसे क्या होता है, इसके ऊपर में ये Study research कर, करता है और इसी से यही research से डाटा को निकाला गया है। तो रिसर्चर्स ने इस चीज़ के लिए एक हज़ार पार्टिसिपेंट्स को चुना जिन्होंने जो Study में अपनी snacking हैबिट्स को घोषणा की। उन्होंने बताया कि उनका snacking हैबिट्स क्या है, कब खाते हैं, किस क्वालिटी का snacking खाते हैं और ये सब डाटा को रिसर्चर्स ने कलेक्ट किया और उनको दो से तीन चार दिन तक उनके ऊपर में निगरानी रखा गया। snacking के समय और कि उनके snacking हैबिट्स के अनुसार उनको चार डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न में डिवाइड किया गया। एक है मॉर्निंग स्नैकर्स जो सुबह में snacking करते हैं, जो कि तेरह परसेंट लोग हैं जो अधिकांश सुबह के समय में करते हैं। और दूसरा है आफ्टरनून स्नैकर्स जो थर्टी नाइन परसेंट लोग हैं। सबसे अधिक प्रति प्रतिभागी दोपहर के स्नैकर्स हैं जो दोपहर के बारह बजे से लेकर के शाम छः बजे तक अपने snacks खाते हैं। थर्ड है रात के स्नैकर्स यानी नाइट स्नैकर्स जो कि थर्टी वन परसेंट हैं, जो लोग अपना snacks का अधिकांश ऊर्जा शाम के छः बजे के बाद खाते हैं उन्हें रात के स्नैकर्स कहते हैं। और उन आखिरी में है ग्रेजर्स जो कि सेवनटीन परसेंट है। कुछ पार्टिसिपेंट्स लोग ऐसे हैं जिनका कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं होता है खाने का, जिन्हें ग्रेजर्स के कैटेगरी में रखा गया है। वो कभी भी खा सकते हैं, जब मूड किया खा लिए, जब मूड किया नहीं खाए। अंत में रिसर्चर्स ने खून का सैंपल लिया और उसमें फैट और शुगर का लेवल को जांचा।
जो हार्ट और मेटाबॉलिक स्वास्थ्य को पहचानने के लिए बहुत मददगार है। प्रमुख रिसर्चर्स गेट बर्मिंघम ने, जो किंग्स कॉलेज लंदन के पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप है, उन्होंने बताया कि snacking का क्वालिटी snacking की फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और रिपोर्ट्स के अनुसार विटामिन और पोषण से भरपूर हाई क्वालिटी snacks को चुनना अधिक फ़ायदेमंद होता है। जैसे प्रोसेस्ड snacks हो गया, इनके मुकाबले अगर आप हाई क्वालिटी snacks लेते हैं तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। और research में यह भी पाया गया कि हाई क्वालिटी snacks को हमारे खून में फ़ैट और इंसुलिन लेवल को सुधार लाता है। इस research के सबसे आश्चर्यजनक नतीजा यह है कि स्नैक का समय हमारे स्वास्थ्य पर असर किस तरह से डालता है। जो लोग रात को 9 बजे के बाद स्नैक करते हैं, यानी कि लेट नाइट स्नैकर्स है, उनका स्वास्थ्य पर इंक्रीज्ड ब्लड ग्लूकोज लेवल और लिपिड लेवल के साथ नकारात्मक प्रभाव होता है। तो क्या आपको पता है कि आप आपके लिए कौन सा snacking हैबिट बेहतर है? इस research के नतीजे स्पष्ट रूप से इस बात को दिखाता है कि ख़राब क्वालिटी वाले snacks से बचना चाहिए और रात को snacking से, रात के snacking से हमें दूर रहना चाहिए, क्योंकि दोनों ही हमारे कार्डियो मेटाबॉलिक स्वास्थ्य पर कई तरह के हानिकारक प्रभाव डाल सकते हैं। लोगों को यह भी सलाह दी जाती है कि हाई क्वालिटी snacks का सेवन करें, जैसे कि फल, मेवा, डेयरी प्रोडक्ट्स, उच्च गुणवत्ता वाले snacks जैसे कि ब्लूबेरी, योगर्ट, सेब, पनीर, बटर या एक हाई बॉइल्ड अंडा जिस पर थोड़ी सी नमक डालकर खाया जा सकता है। यह ऑप्शन बहुत महत्वपूर्ण है न्यूट्रिशन और एनर्जी आपके शरीर को देने के लिए, और यह बिना ज़्यादा कैलोरी दिए आपके भूख को मिटा भी देता है। और आपको रात के snacking से बचना चाहिए, 9 बजे के बाद स्नैक करने से बचना चाहिए। रात के snacking वैसे भी गलत है, ये eating विंडो को बढ़ा देता है। यानी कि रात में जो खाली पेट, हम हमारे शरीर को रात में खाली पेट रहना चाहिए, और अगर हम देर से खाते हैं तो हमारा खाली रात में जो खाली पेट रहना है वो कम हो जाता है, जो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। और मैं एक physiotherapist होने के नाते आपको सुझाव देता हूँ कि आप अपने दैनिक जीवन में सुबह या शाम का वर्कआउट करें, एरोबिक्स करें और व्यायाम एक्सरसाइजेस को भी शामिल करें। यह research हमें यह सिखाती है कि snacking के स्वास्थ्य का महत्वपूर्ण असर हो सकता है, लेकिन हमें सही तरीके से snacking करना होगा। जैसे कि अच्छे क्वालिटी वाले snacks का सेवन करें, बेहतर है कि रात को के snacking से बचें। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आपको ये जानकारी अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार के research से रिलेटेड, नए नए research से रिलेटेड वीडियोस अगर आपको देखना है तो मेरे चैनल से बने रहें, और अगर हमारे चैनल में नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ये वीडियो कैसा लगा आप अपना राय दें और इसे लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching friends, bye bye.